हमारे YouTube channel Gyan Sagar में आपका स्वागत है। दुर्गा पूजा शुरू होने में अब कुछ ही दिन बचा है। 15 अक्टूबर से नवरात्रि शुरू हो जाएगी। यह नौ दिवसीय पर्व देवी दुर्गा को समर्पित है। इस त्यौहार को अपने देश में बहुत उत्साह के साथ मनाया जाता है। नवरात्रि में माँ को प्रसन्न करने तथा उनकी असीम कृपा पाने के लिए पूजा, व्रत तथा अनुष्ठान किया जाता है। धार्मिक मान्यता के अनुसार इन नौ दिनों के दौरान माँ के नौ स्वरूपों की पूजा अर्चना करने से घर में सुख शांति बनी रहती है और माँ भक्तों की सभी मनोकामनाएँ पूरी करती है। नवरात्रि के नौ दिन तक व्रत रखने के लिए कुछ नियम और मान्यताएँ हैं जिनका पालन करने से ही माता रानी की कृपा प्राप्त होती है। धार्मिक मान्यता के अनुसार नवरात्रि के दौरान बाल कटवाना या दाढ़ी बनवाना शुभ नहीं माना जाता है। नौ दिनों तक इन कार्यों से बचना चाहिए। इन नौ दिनों तक नाखून भी नहीं काटना चाहिए। नवरात्रि के नौ दिन देवी दुर्गा के नौ स्वरूपों को समर्पित है। नौ दिनों तक भक्त व्रत रखते हैं और देवी की पूजा करते हैं। इसलिए इन नौ दिनों में घर में सभी प्रकार के मांसाहारी भोजन से परहेज करना चाहिए। हिंदू शास्त्र में प्याज और लहसुन को अशुद्ध माना गया है, इसलिए नौ दिनों तक घर में इसका सेवन नहीं करना चाहिए। हिंदू शास्त्र की मान्यता के अनुसार किसी भी पवित्र समारोह या त्यौहार के दौरान शराब के सेवन से पूरी तरह बचना चाहिए। इसलिए नवरात्रि पूजा के नौ दिनों के दौरान शराब का सेवन नहीं करना चाहिए। जो लोग नवरात्रि के दौरान व्रत रखते हैं या नौ दिनों तक पूजा करते हैं, उन्हें नींबू काटने से भी बचना चाहिए। नवरात्रि के दौरान नींबू को काटना बलि देने के समान माना जाता है, इसलिए इससे बचना चाहिए। नींबू का रस आप बाहर से खरीद कर इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन घर पर इसे नहीं काटें। नवरात्रि के दौरान चमड़े से बने उत्पाद जैसे बेल्ट, बैग और जूते के इस्तेमाल से बचना चाहिए। ऐसा इसलिए क्योंकि चमड़ा जानवरों की खाल से बना होता है और इसे अशुभ माना जाता है। इसके अलावा गंदे और बिना धुले कपड़े नहीं पहनना चाहिए। हमेशा पूजा के पहले साफ और धुले कपड़े पहनना चाहिए।
नवरात्रि के दौरान सिलाई करने से बचना चाहिए। घर में साफ सफाई का ख्याल रखना चाहिए। घर में जूते चप्पल पहनने से भी बचना चाहिए। अगर नवरात्रि का व्रत रख रहे हैं तो व्रत के नौ दिनों तक खाने में अनाज और नमक का सेवन नहीं करना चाहिए। पूरे व्रत के दौरान फलाहार पर ही रहना चाहिए। फलाहार एक ही जगह पर बैठकर ग्रहण करना चाहिए। घूमते फिरते हुए फलाहार करने से बचना चाहिए। नवरात्रि के दौरान मन को हमेशा शांत और सरल बनाकर रखना चाहिए। मन में ईर्ष्या, द्वेष, क्रोध की भावना नहीं रहनी चाहिए। पूरे नौ दिन ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। इन बातों को ध्यान में रखकर आप व्रत करेंगे तो माँ दुर्गा अवश्य प्रसन्न होंगी। दोस्तों, मेरे वीडियो के माध्यम से आप अपना ज्ञान बढ़ाएं। मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें तथा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।